तो हेलो दोस्तों, आप भी अपने Instagram account को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं अपने फ़ोन से, यानी दोस्तों आप चाहते हैं कि आपकी आईडी कहीं भी शो ना हो डिलीट करने के बाद, तो इस video में दोस्तों मैं आप लोग को पूरी जानकारी देने वाला हूं जिससे आप अपने अकाउंट को परमानेंट डिलीट कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आप लोग को अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा हेल्प का ऑप्शन, आप लोग को यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहा होगा हेल्प, आपको सिंपली इस हेल्प पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को फिर से यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा हेल्प सेंटर, हेल्प सेंटर पे क्लिक करना है दोस्तों आप लोग को। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आप लोग को यहाँ पे कोने पे तीन बिंदु दिखाई दे रहे होंगे लाइन से, जो लाइनें बनी है आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग के यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आ रहा होगा मैनेज योर अकाउंट, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। मैनेज योर अकाउंट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे नीचे आप लोग को दिखाई दे रहा होगा डिलीट योर अकाउंट, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लोग इस पर क्लिक करेंगे, पहले क्या होता था दोस्तों डिलीट योर अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे डिलीट का ऑप्शन आ जाता था, बट यहाँ पे नहीं आ रहा है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग को दिखाई दे रहा होगा ऊपर temporary delete deactive your Instagram account, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आप लोग को नीचे चले जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे नीचे ऑप्शन आ रहा होगा delete your account Instagram account, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लोग पहले यहाँ पे क्लिक करते थे आपका जो अकाउंट है वो यहाँ से डिलीट हो जाता था, बट अब ऐसा नहीं होता है दोस्तों। अब यहाँ पे जितनी बार आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे आप लोग को यहीं घुमाते फिराते रह जाएगा। तो इसको दोस्तों कैसे डिलीट करना है मैं इस video में आपको पूरी बताने वाला हूँ, तो video को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा होगा एंड्रॉयड ऐप हेल्प, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे खुल के आ जाएंगे। तो अब क्या करना है दोस्तों, आप लोग यहाँ पे ब्राउज हेल्प पे क्लिक कर देना, मोबाइल ब्राउज हेल्प पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों अब यहाँ पे आप लोग क्लिक करते हैं तो फिर से आप लोग को नीचे चले जाना है। जैसे दोस्तों आप लोग नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन फिर से आ रहा है डिलीट योर अकाउंट, आपको सिंपली अपने डिलीट योर अकाउंट पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके बाद एक और ऑप्शन आ गया है, तो आपको फिर से इस यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे आप लोग क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे रीज़न मांग रहा है कि आप क्यों Instagram account को डिलीट करना चाहते हैं, तो आप कोई भी ऑप्शन यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ से कोई भी ऑप्शन एक चूज़ करके क्लिक कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्लिक कर लिया है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग से यहाँ पे पासवर्ड मांग रहा है जो आपके Instagram account का है। तो चलिए मैं अपना Instagram account का पासवर्ड यहाँ पे डाल लेता हूँ। पासवर्ड डालते हैं दोस्तों आप लोग यहाँ पे नीचे डिलीट पे क्लिक कर देना है। बैक जाके दिखा देता हूँ। यहाँ पे नीचे दोस्तों जो डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों जैसे आप लोग क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद ओके कर देना है इसको यहाँ से। ओके करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा वेट कर लेना है, थोड़ा टाइम लेता है ये।
इसके बाद दोस्तों आप जो यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा गो बैक का ऑप्शन है, आप लोग गो बैक जा सकते हैं या फिर दोस्तों आप लोग इसको एक बार रिफ्रेश करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोग को एक बार इसको रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ। रिफ्रेश करते दोस्तों लॉगआउट का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा आप लोग को, जैसा आप लोग को यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। अब आप लोग को सिंपली यहाँ पे ओके पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। थोड़ी देर ये यहाँ पे रिफ्रेश लेगा, चलिए इसको रिफ्रेश हो जाने देते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे रिफ्रेश होगा उसके बाद यहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे दोबारा आईडी पासवर्ड मांग रहा है लॉगिन करने के लिए, यानी जो हमारी जो पहले की आईडी थी यहाँ से डीएक्टिवेट यानी डिलीट हो चुकी है हमेशा के लिए। बट एक बात याद रखिएगा दोस्तों, आप लोग को चौदह दिन से पहले वो आईडी को दोबारा लॉगिन नहीं करना है अपने फ़ोन में, नहीं तो वह दोबारा से एक्टिवेट हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग जो है अपने Instagram account को डिलीट कर सकते हैं हमेशा के लिए। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी मेरी तरफ से, आशा करता हूँ मेरी दी हुई जानकारी आप लोग को अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी तो video को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि जो मेरी आगे आने वाली नई video हो उसका नोटिफिकेशन आप लोग को ज़रूर मिल जाए।